Hello friends, Jaunpur biology zone में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए TGT, PGT, NEET, LT से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को लेके आए हैं, जो कि आपके आने वाले आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आइए हम बारी-बारी से एक-एक प्रश्नों को पढ़ते हैं, उसका उत्तर भी देखते हैं तथा उसका विवरण भी करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जब एक पौधे में दो प्रकार के बीजाणु पाए जाते हैं तब उस अवस्था को कहते हैं। Option number A heterospory, option number B seed habit, option number C homospory और option number D all of these. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा हेटेरोस्पोरी यानी विषम बीजाणु बीजाणुकता। तो इसका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दिया है, जब एक पौधे में दो भिन्न प्रकार के बीजाणु बनते हैं तब इस अवस्था को हम हेटेरोस्पोरी तथा ऐसे पौधों को हेटेरोस्पोरस कहते हैं। विषम बीजाणुकीयता से बीज युक्त प्रकृति का विकास आरंभ होता है। अगला क्वेश्चन है, सिलेजिलेना में राइजोफोर यानी प्रकंद की संरचनात्मक प्रकृति होती है। ए तना जैसा, बी जड़ जैसा, सी न तो तना न ही जड़ और डी तना और जड़ दोनों। तो पूछा है सिलेजिलेना में राइजोफोर की संरचनात्मक प्रकृति कैसी होती है, तो इसकी जो संरचनात्मक प्रकृति होती है तना और जड़ दोनों क्या होते हैं, इसकी संरचनात्मक प्रकृति होते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दिया है सिलेजिनेला के पौधे में तने के द्विशाखित होने के स्थान पर एक पत्ती रहित रंगहीन बेलनाकार संरचना नीचे की तरफ वृद्धि करती है, जिसे राइजोफोर या प्रकंद कहते हैं। राइजोफोर की संरचनात्मक प्रकृति विवादित है। कुछ वैज्ञानिक इसे तना मानते हैं तथा कुछ जड़, परंतु आधुनिक धारणा के अनुसार यह जड़ व तने के बीच की एक संरचना है जिसमें दोनों के लक्षण मिलते हैं। इसमें एक आदिदारुक रंभ यानी मोनार्च स्टील पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सिलेजिनेला के राइजोफोर में होता है। A monarch stele, B diarch stele, C triarch stele और डी टेट्रा आर्च स्टील। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका मोनार्च स्टील, यानी ऑप्शन नंबर ए इसमें एक आदि दारुक्रम, ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है, बाबर एवं गोबिल के अनुसार सिलेजिनेला का राइजोफोर है। बाबर एवं गोबिल के अनुसार सिलेजिनेला का राइजोफोर है।
तो बाबर एवं गोबिल के अनुसार पूछा है सिलेजिनेला का एक राइजोफोर है, तो बाबर एवं गोबिल के अनुसार सिलेजिनेला का राइजोफोर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, एक एन आर्गन सुई जिनेरिस, एन आर्गन सुई जिनेरिस है। तो ऑप्शन नंबर इसमें आपका सी क्या हो जाएगा? इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी ये राइट आंसर हो जाएगा, एक आर्गन सुई जिनेरिस। देखिए यहाँ दिया है सिलेजिनेला की बहुत सी प्रजातियों में तने की शाखाओं के बिंदु से पत्ती विहीन रंगहीन सूत्रवत संरचना निकलती है, जिसे राइजोफोर कहा जाता है। ये नीचे भूमि के संपर्क में आकर अपस्थानिक जड़ यानी एडवेंटिटियस रूट का गुच्छा बनाती हैं। सिलेजिनेला क्रोसियाना में एक राइजोफोर तथा सिलेजिनेला मार्टेंसी में दो राइजोफोर तने के प्रत्येक शाखा से निकलते हैं। बावर्स एंड गोबिल के अनुसार राइजोफोर न तो तना है और न ही जड़ है, बल्कि यह एक स्वतंत्र अंग यानी एन आर्गन सुई जिनेरिस है। ब्रुकमैन, वर्सडेल तथा कसिक के अनुसार राइजोफोर जड़ की अपेक्षा तने से अधिक समानता दर्शाता है, जबकि वान टिघम, हार्वे गिब्सन, अपहास वेबस्टर व स्टीव तथा ओक हास व सुसेक्स के अनुसार राइजोफोर क्या है? एक जड़ है। अगला क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक के अनुसार राइजोफोर न तो जड़ है न तना है, बल्कि यह एक आर्गन सुजिनेरिस है? तो ऑप्शन दिया है आपका A Van Tieghem, B Treub, C Harvey Gibson और डी बावर एवं गोबिल। तो मैंने आपको ऊपर ही बताया, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी बावर एवं गोबिल। अगला क्वेश्चन है the Selaginella shows, the Selaginella shows यानी सिलेजिनेला में पाई जाती है। A large and small leaves arranged spirally, यानी कहने का मतलब बड़ी एवं छोटी पत्तियां चक्राकार क्रम में व्यवस्थित। बी ऑल लीव्स लार्ज, सभी बड़ी पत्तियां। सी ऑल लीव्स स्मॉल, सभी छोटी पत्तियां। और D all of the above, उपर्युक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बड़ी एवं छोटी पत्तियां चक्राकार चक्राकार क्रम में व्यवस्थित होती हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर ए यानी large and small leaves arranged spirally, ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिलेजिनेला की पत्ती की सतह के आधार पर एक पतली झिल्ली नुमा अंगुली के आकार की रचना लगी रहती है, वह कहलाती है। A glossopodium, B rhizophore, C ligule, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका option number C ligule, option number C ligule.
देखिए यहाँ दिया है सिलेजिनेला की पत्ती की सतह के आधार पर एक पतली झिल्ली नुमा अंगुली के आकार की संरचना पाई जाती है जिसे लिग्यूल कहते हैं। इसके आधारी भाग में एक ठोस पतली भित्ति युक्त कोशिकाओं से निर्मित अर्धगोलाकार फूट सदृश संरचना होती है जिसे ग्लोसोपोडियम कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, मूल विहीन फर्न कौन है? A Pteris, B Dryopteris, C Salvinia और डी एडिएंटम। तो मूल विहीन फर्न पूछा है तो इनमें मूल विहीन फर्न साल्विनिया है, तो ऑप्शन नंबर सी इसमें क्या हो जाएगा? साल्विनिया, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है साल्विनिया एक मूल विहीन यानी रूटलेस फर्न है, इसमें वास्तविक मूल नहीं पाए जाते हैं, इसमें फालियर मूल पत्ती की निचली सतह से निकलते हैं। अगला क्वेश्चन है, टेरिस के सोराई होते हैं। ए विभिन्न एवं सॉरी विच्छिन्न एवं वृक्काकार, बी विच्छिन्न एवं कृमि रूप, सी विच्छिन्न एवं गोल, डी अविच्छिन्न एवं पंक्ति युक्त। तो पूछा है टेरिस के सोराई होते हैं, तो टेरिस के सोराई विच्छिन्न एवं कृमि रूप होते हैं, यानी डिसकंटिन्यूअस एंड वर्मीफॉर्म होते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसमें आपका ऑप्शन नंबर इसमें आपका बी क्या हो जाएगा? ये राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ देखिए दिया है टेरिस तथा एडियंटम में सोराई फॉल्स इंड्यूसियम से ढके होते हैं तथा विच्छिन्न एवं क्रीम रूप होते हैं। ड्रायोप्टेरिस टेरिस में ये विच्छिन्न एवं वृक्काकार होते हैं। अगला क्वेश्चन है, टेरिडोफाइट में पादप शरीर की उत्पत्ति के विषय में टीलोमवाद प्रस्थापित किया गया था। टीलोमवाद पूछा है तो टीलोमवाद को प्रस्थाप टीलोमवाद को प्रस्थापित किया था ऑप्शन नंबर इसमें सी जियरमैन द्वारा। ये क्या हो जाएगा? ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दिया है pteridophyta में पादप शरीर की उत्पत्ति के विषय में टीलोमवाद जियरमैन द्वारा स्थापित किया गया था। उन्होंने कहा कि सभी संवहनी पौधों का विकास एक साधारण द्विशाखित टेरिडोफाइट जैसे राइनिया यानी सीलोफाइट से हुआ है। अगला क्वेश्चन है, मार्सिलिया को सामान्यतः कहा जाता है? A stonewort, B liverwort, C hornworts और डी पेपर वर्ट्स। तो मार्सेलिया को मुख्य रूप से ऑप्शन नंबर डी पेपरवर्ट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेपरवर्ट। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है मार्सिलिया को सामान्यतः पेपरवर्ट के नाम से जाना जाता है। भारतवर्ष में इसकी नवजीवित जातियां पाई जाती हैं, जिनमें Marsilea minuta, Marsilea aegyptiaca, Marsilea brachypus, Marsilea condensata, Marsilea rajasthaniensis तथा मार्सिलिया क्वाड्रिफोलिया प्रमुख है। मार्सिलिया एक जलीय फर्न है जिसमें स्पोरोकार्प के अंदर बीजाणुओं का विकास होता है। मार्सिलिया में रेफी बीजाणु फलिका में पाया जाता है, रेफी पेडंकल के ऊपर उपस्थित होता है।
अगला क्वेश्चन है, मार्सेलिया में रेफी पाया जाता है। ए मादा युग्मकोद्भिद में, बी बीजाणु फलिका में, सी बीजाणु उद्भिद में और डी नर युग्मकोद्भिद में। तो मार्सेलिया में जो रेफी होता है वह बीजाणु फलिका में यानी स्पोरोकार्प में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें लघु बीजाणुधानियाँ एवं गुरु बीजाणुधानियाँ सोराई के अंदर पाई जाती हैं? A sporocarp, B sporophyll, C cone और डी स्ट्रोबिलस। तो पूछा है लघु बीजाणुधानियाँ एवं गुरु बीजाणुधानियाँ सोराई के अंदर पाई जाती हैं किसमें? तो ऑप्शन नंबर ए इसका स्पोरोकार्प, ये क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है स्पोरोकार्प जलीय फर्नों में पाया जाता है, इसमें लघु बीजाणुधानियाँ एवं गुरु बीजाणुधानियाँ सोराई के अंदर पाई जाती हैं। बीजाणुधानियों का समूह सोरस कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, इक्विसिटम का संवहन न्यास होता है। ऑप्शन नंबर ए है ectophloic solenostele, option number B ectophloic siphonostele, option number C amphiphloic solenostele और option number D amphiphloic siphonostele. तो पूछा है इक्विसिटम का संवहन न्यास होता है, तो option number B ectophloic siphonostele न्यास पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है इक्विसिटम का इक्विसिटम का संवहन न्यास एक्टोफ्लोइक साइफोनोस्टील प्रकार का होता है। इसमें मध्य में पीथ तथा इसके चारों ओर जाइलम, फ्लोएम एवं पेरिसाइकल होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन स्वर्ण सूचक माना जाता है? A Marsilea, B Rhynia, C Equisetum और डी टेरिस। तो पूछा है निम्नलिखित में कौन स्वर्ण सूचक माना जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी इक्विसिटम को स्वर्ण सूचक माना जाता है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है इक्विसिटम की जातियां मिट्टी में खनिज पदार्थों की उपस्थिति को दर्शाती हैं, इसलिए इन्हें पारिस्थितिकी सूचक के रूप में प्रयोग किया जाता है। बेनेडिक्ट के अनुसार इक्विसिटम की कुछ जातियां सोना संचय करती हैं, इसलिए इन्हें स्वर्ण सूचक भी माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पौधा पुनर्जीवनी पौधों के रूप में वर्णित है? A Pleopeltis, option number B Lycopodium, option number C Equisetum और ऑप्शन नंबर डी सिलेजिने। तो पुनर्जीवनी पौधा पूछा है, तो देखिए इसका जो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सिलेजिनेला, ये क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। सिलेजिनेला को पुनर्जीवनी पौधों के रूप में वर्णित किया गया है। यहाँ देखिए दिया है सिलेजिनेला को पुनर्जीवनी पौधे कहते हैं। सिलेजिनेला की मरुद्भिद जातियाँ जैसे सिलेजिनेला लिपिडोफिला, सिलेजिनेला पिलीफेरा गुच्छी स्वभाव दिखाती हैं। शुष्क दशाओं में ये पौधे सूखकर गेंद की तरह गोल हो जाते हैं, परंतु पानी मिलने पर यह पुनः ताजे व हरे हो जाते हैं, इसलिए इन्हें पुनर्जीवनी पौधे कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके कारण इक्विसिटम का वायवीय तना खुरदरा होता है? ए शूल, बी रेशा, सी दृढ़ कोश और डी सिलिका। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सिलिका क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा।
देखिए दिया है इक्विसिटम की अधिकांश जातियों की बाह्य त्वचीय कोशिकाओं की भित्ति में सिलिका की प्रचुर मात्रा होती है, जिसके कारण इनका स्तंभ अत्यधिक कठोर व खुरदुरा होता है। अगला क्वेश्चन है, pteridophyta का मुख्य पौधा होता है। A sporophyte, B epiphyte, C saprophyte और डी गैमेटोफाइट। तो pteridophyta का जो मुख्य पौधा होता है वह स्पोरोफाइट होता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें ए स्पोरोफाइट यह क्या हो जाएगा, यह राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है pteridophytes का मुख्य पौधा बीजाणु उद्भिद या स्पोरोफाइट है, जो जड़, तना और पत्तियों में विभेदित होता है। यह द्विगुणित होता है। सेप्रोफाइट ऐसे पौधे होते हैं जो मृत कार्बनिक पदार्थों से अपना पोषण प्राप्त करते हैं। अगला क्वेश्चन है, वानस्पतिक सर्प है। ऑप्शन नंबर ए कवक, ऑप्शन नंबर बी ब्रायोफाइट्स, option number C pteridophytes और ऑप्शन नंबर डी लाइकेन। तो पूछा है निम्नलिखित में कौन वानस्पतिक सर्प है, तो pteridophyta जो है क्या कहलाते हैं, वानस्पतिक सर्प कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसमें क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रारंभिक बीजी प्रवृत्ति पाई जाती है। ए सिलोटम में, बी लाइकोपोडियम में, सी सिलेजिनेला में और डी इक्विसिटम में। तो पूछा है प्रारंभिक बीजी प्रवृत्ति पाई जाती है, तो सिलेजिनेला में प्रारंभिक बीजी प्रवृत्ति पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसमें आपका क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बीज प्रकृति पाई जाती है। ए लाइकोपोडियम में, बी सिलेजिनेला में, सी राइनिया में, डी स्फेग्नम में। तो बीज प्रकृति मुख्य रूप से सिलेजिनेला में पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें सिलेजिनेला ये क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दिया है मातृ पौधे अर्थात बीजाणुधानी में निषेचन के काफ़ी समय बाद तक गुर बीजाणु को धारण किए रहना बीज स्वभाव का एक प्रमुख लक्षण है। यह प्रकृति भ्रूण के विकास के लिए पर्याप्त पोषण सुनिश्चित करती है। इस प्रकार की प्रवृत्ति सिलेजिनेला में पाई जाती है। इसमें गुर बीजाणु बीजाणुधानी से मुक्त नहीं होते, बल्कि स्त्री युग्मकोद्भिद का विकास गुर गुर बीजाणु भित्ति के भीतर ही होता है। इनमें युग्मकोद्भिद के विकास के लिए पोषण मातृ बीजाणु उद्भिद से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है, लेप्टोस्पोरेंजिएट फर्न का उदाहरण है। A Marsilea, B Lycopodium, C Selaginella, D Dryopteris. तो पूछा है लेप्टोस्पोरेंजिएटी फर्न का उदाहरण है, तो ऑप्शन नंबर डी ड्रायोप्टेरिस इसमें क्या हो जाएगा, ड्रायोप्टेरिस ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ दिया है यद्यप ड्रायोप्टेरिस तथा मार्सिलिया दोनों में लेप्टोस्पोरेंजिएट स्थिति पाई जाती है, परंतु इनमें से ड्रायोप्टेरिस वानस्पतिक स्थलीय फर्न है, अतः उपयुक्त उत्तर विकल्प ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ड्रायोप्टेरिस का सोरस है। ए मिश्रित प्रकार का, बी साधारण प्रकार का, सी अनुक्रमित प्रकार का और डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो पूछा है ड्रायोप्टेरिस का सोरस है, तो ड्रायोप्टेरिस का जो सोरस होता है वह मिक्स्ड टाइप का होता है, यानी मिश्रित प्रकार का होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसमें क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा।
अगला देखिए यहाँ दिया है स्पोरेंजिया के समूह को सोरस कहा जाता है। फर्न में इनका विकास पत्ती की निचली सतह पर होता है। यह एक झिल्लीनुमा आवरण से ढका रहता है जिसे सोरस छद या इंडूसियम कहते हैं। ड्रायोप्टेरिस का सोरत सोरस मिश्रित प्रकार का होता है जिसमें सभी अवस्था अर्थात परिपक्व व अपरिपक्व अर्थात मिश्रित प्रकार की स्पोरेंजियम पाई जाती है। साधारण प्रकार के सोरस में सभी स्पोरेंजिया एक साथ परिपक्व होती हैं। ग्रेडेड प्रकार के सोरस में बाहर की स्पोरेंजिया पहले एवं अंदर की स्पोरेंजिया बाद में परिपक्व होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्राचीनतम स्टील है? A siphonostele, B osteosclerites, C microsclerites और डी पूछा है ब्रैकी स्क्लीराइड्स। तो पूछा है इनमें से कौन सा प्राचीनतम स्टील है? तो जो साइफोनो स्टील है यह सबसे प्राचीनतम स्टील है। तो ऑप्शन नंबर ए इसमें क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। साइफोनो स्टील सबसे प्राचीनतम प्रकार का स्टील है। यद्यप pteridophytes में पाए जाने वाले सबसे प्राचीन या सर्वसाधारण स्टील प्रोटो स्टील होता है, परंतु दिए गए विकल्पों में यह ऑप्शन नहीं है, इसलिए विकल्प ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लाइकोपोडियम के किस जाति में अरीय रंभ उपस्थित होता है? Option number A Lycopodium serratum, option number B Lycopodium volubile, option number C Lycopodium cernuum और option number D Lycopodium annotinum पूछा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा लाइकोपोडियम सीरेटम। तो इसमें आपका option number A Lycopodium serratum यह क्या हो जाएगा, यह राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है लाइकोपोडियम सीरेटम व साइलोटम ट्राइक्विट्रम में अरीय रंभ पाई जाती है। इस प्रकार के ठोस रंभ के जाइलम में अनेक विकृत भुजाएं पाई जाती हैं तथा फ्लोएम एक वलय के रूप में न होकर जाइलम की विकृत भुजाओं के बीच छोटे छोटे समूहों में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस चट्टानों में शुरुआती संवहनीय पौधों की खोज हुई थी? ए पूर्व कैम्ब्रियन, बी पूर्व डिवोनियन, सी मध्य क्रिटेशियस और डी सिल्यूरियन। तो पूछा है शुरुआती संवहनी पौधों की खोज शुरुआत किन पर किस प्रकार के चट्टानों में हुई थी? तो ऑप्शन नंबर डी सिल्यूरियन, ये क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है पैलियोजोइक महाकल्प के सिल्यूरियन काल के चट्टानों में शुरुआती संवहनी पौधों अर्थात pteridophytes की उत्पत्ति हुई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा pteridophyta अब लुप्त हो चुका है? A Selaginella origana, B Rhynia major, C Equisetum telta telmatorea और ऑप्शन नंबर डी ओफियोग्लासस ओलगैटम। तो कौन सा pteridophyta अब लुप्त हो चुका है? तो राइनिया मेजर अब ये क्या हो चुका है, अब ये लुप्त हो चुका है। तो ऑप्शन नंबर बीस में क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा।
यहाँ देखिए दिया है राइनिया मेजर जीवाश्म संवहनी पौधा है जो अब लुप्त हो चुका, लुप्त हो चुका है। इसके जीवाश्म मध्य डिवोनियन काल की चट्टानों में पूर्व पादप काय के रूप में परिरक्षित पाए गए हैं। अगला क्वेश्चन है Psilotum in India can be collected from, यानी भारत में साइलोटम प्राप्त किया जाता है। A Nainital, B Abu, C Shimla और डी पंचमढ़ी पंचमढ़ी। यानी ऑप्शन नंबर ए नैनीताल से, ऑप्शन नंबर बी आबू से, ऑप्शन नंबर सी शिमला से, ऑप्शन नंबर डी पंचमढ़ी से। तो पूछा है साइलोटम भारत में जो है कहाँ से प्राप्त किया जाता है? तो देखिए भारत वर्ष में साइलोटम की एक जाति है साइलोटम न्यूडम, यह पाई जाती है जो शिमला, कुल्लू, पंचमढ़ी, दार्जिलिंग आदि क्षेत्रों में क्या है फैली हुई है। और इसमें देखिए ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा, सी और डी शिमला में भी और पंचमढ़ी में भी। तो ऑप्शन नंबर इसमें डी क्या हो जाएगा और सी, ये दोनों क्या हो जाएंगे राइट आंसर इसमें हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है अंतःपादपी कवक मूल किसके युग्मकोद्भिद हैं? A Lycopodium, B Selaginella, C Equisetum, D Marsilea. तो इसमें ऑप्शन नंबर ए लाइकोपोडियम यह क्या हो जाएगा, यह राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है अंतःपादपी कवक मूल लाइकोपोडियम के युग्मकोद्भिद में पाए जाते हैं। इस प्रकार के माइकोराइजा में कवक के माइसीलियम पौधे के कार्टेक्स स्तर तक पहुंच जाते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा जीवाश्म संवहनी पौधा है? A Rhynia, B Lycopodium, C Selaginella और डी इक्विसिटम। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए राइनिया क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। राइनिया एक जीवाश्म संवहनी पौधा है। यहाँ देखिए दिया है राइनिया जीवाश्म संवहनी पौधा है। अब तक इस वंश की केवल दो जातियां राइनिया मेजर तथा राइनिया गुइनवाघानी ज्ञात है। इनके जीवाश्म मध्य डिवोनियन काल की चट्टानों में पूर्व पादप काय के रूप में परिरक्षित पाए गए हैं। अगला क्वेश्चन है सरलतम pteridophyta है, A Pteridium, B Selaginella, C Rhynia और डी लाइकोपोडियम। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी राइनिया क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसमें राइनिया आपका राइट आंसर हो जाएगा। राइनिया एक सरलतम pteridophyta है। अगला क्वेश्चन है यहाँ देखिए दिया है राइनिया साइलोफाइटोप्सिडा उप डिवीजन का सदस्य है। यह सबसे सरल व पुरातन संवहनी पौधों का समूह है। इसकी उत्पत्ति पैलियोजोइक महाकल्प के सिल्यूरियन व डिवोनियन काल में हुई थी। अगला क्वेश्चन है राइनिया के जीवाश्म की खोज किसने की? ए किडस्टन एवं Laing, B Birbal Sahni, C Sporny और डी बियर हार्स्ट। तो राइनिया के जीवाश्म की खोज किडस्टन एवं लैंग ने की थी। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। देखिए राइनिया के जीवाश्म की खोज वर्ष 1917 में किडस्टन एवं लैंग नामक वैज्ञानिकों ने की थी। इन्होंने इसके इसे स्कॉटलैंड में स्थित स्थित एबरडीनशायर के रायनी नामक स्थान से प्राप्त किया था।
अगला क्वेश्चन है, राइनिया के पौधे उन क्षेत्रों में विकसित हुए जहां पर निम्नांकित वाष्प के रूप में उपस्थित था। A ammonia, B carbon monoxide, C ozone, D sulphur. तो पूछा है राइनिया के पौधे उन क्षेत्रों में विकसित हुए जहां पर निम्नांकित वाष्प के रूप में उपस्थित था, तो ऑप्शन नंबर डी इसमें क्या हो जाएगा आपका सल्फर, यह राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दिया है राइनिया के पौधे सिल्यूरियन पीरियड में उन स्थानों पर उन स्थानों पर पाए गए जहां सल्फर के वाष्प थे। ये क्षेत्र अम्लीय दलदलों में उपस्थित थे। अगला क्वेश्चन है, सिलेजिलेला में किन लक्षणों की उपस्थिति होती है? ए विषम बीजाणुकता सोराई, फ्लोएमी नालरंभ एवं हेट्रोफिली, बी विषम बीजाणुकता राइजोफोर लिग्यूल युक्त पत्तियां एवं ट्रेबिकुली अंतस्त्वचा, सी उपर्युक्त दोनों, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका, ये राइट आंसर हो जाएगा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन से क्वेश्चंस थे pteridophyta से। अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आए हों तो इनको लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद।